सूध जी कहते हैं महर्शियों अब मैं वैदिक कर्म के प्रती श्रद्धा भक्ती रखने वाले लोगों के लिए बेदोक्त मार्गु से ही पार्थी पूजा की पधती का वर्णन करता हूँ यह पूजा भोक और मुक्ष दोनों को देने वाली होती है आही सिक सूत्रों में बताई हुई बिधी के अनुसार बिधी पूर्बग इस्नान और संधियों पासना करने के पहले ब्रह्मयग करें तत्पश्चात देवताओं रिशियों सनकादी मनुश्यों और पितरों का करें अपनी रुची के अनुसार संपूर्ण नित कर्मों को पूर्ण करके शिव इस्मरण पूर्बग भस्म तथा रूद्राक्ष धारण करें तत्पश्चात संपूर्ण वनुमान्चित फल की प्राप्ति के लिए उची भक्ति भावना के साथ उत्तम पार्थिव लेंग पार्थि पूजा करने का विधान है ब्राम्हनों शुद्य इस्थान से निकाली हुई मिट्टी को यतन पूर्बग लाकर बड़ी साउधानी के साथ शिव लिंग का निर्मान करें ब्राम्हन के लिए श्वेत छत्रिय के लिए लाल वैशे के लिए पीली और शुद्र के ल लिए प्रयतने पूर्बग मिट्टी का संग्रह करके उस शुब मृतिका को अत्यमतर शुद्ध स्थान में रखें फिर उसकी शुद्धी करके जल से सानकर पिंडी बना लें और बेदोक्त मार्ग से धीरे-धीरे सुन्दर पार्थिव लेंगी की रचना करें तत्पश्च भोग और मोक्ष रूपी फल की प्राप्ति के लिए भक्ति पूर्वक उसका पूजन करें उस पार्थि लेंगे की पूजन की जो बिधी है मैं उसे बिधान पूर्वक बता रहा हूं तुम सब लोग सुनो ओम नमा शिवाय इस मंतर का उच्चारन करते हुए समस्ष पूज को मंतर से छे खिट्धी खर्थित प्र आपम इस मानम इस मंतर से जलका संसकार करें इसके पाद नमस्ते शुद्ध्रम इस मंतर से इस्माने की बाद कहीघी है न माश जम्भायम इसमंतर से छेत्र-शुद्धी तथा पंच्याम्रत का प्रोषण करें तत्पश्चात शिव्भक्त पूरुष्ट नमः पूर्वक नील ग्रिवायम मंतर से शिवलें की उत्ता प्रतिस्था करें इसके बाद वैदिक रेती से पूजन करने वाला उपासक्त भक्ति पूर्वक एतते रुद्रा वसम इस मंतर से रम्निय आसंदे मानो महांतम इस मंतर से आवहन करें या तेरुद्रम इस मंतर से भगवान शिव को आसन पर समासीन करें या मिशुन इस मंतर से शिव के अंगों में नियास करें अध्यवोचतम इस मंतर से प्रेम पूर्वक अधिवासन करें अस्वयस्ताम्रो इस मंतर से शिवलेंग में इस्ट देवता शि इसके बाद नमसुते नील ग्रिवायम इस मंत्र से इस्ट देव को पादिसमर्पित करें रुद्रगाई त्रियम से आर्गदी त्रियम बकम मंत्र से आश्मन कराएं पयां प्रतिव्याम इस मंत्र से दुग्न इसनान कराएं दधी क्रामनियों इस मंत्र से दधी इसनान कराए गृत गृत पावा इस मंत्र से गृत इस्नान कराए मधु बाताम, मधु नक्तम, मधु मान्यों इन तीन दिचाओं से मधु इस्नान और शरकरा इस्नान कराए इस दुख्ध आदी पाच बस्तूओं को पंचमृत कहते हैं अथवा पादि समर्पन के लिए कहे नमस्तू ते नील ग्रीवायाम इत्यादी मंत्र द्वारा पंचमृत से स्नान कराए तदनंतर, म नमस्तू केम इस मंत्र से प्रेम पूर्बग भगवान शिव को कटी बंद अर्फित करें इसके बाद याते हेतियम इत्यादी चाले चाओं को पढ़कर बेदक्त भग्त प्रेम से बिधी पूर्बग भगवान शिव के लिए बस्त्र समर्पित करें इसके बाद नमः श्राय अभ्वम इत्यादी मंत्र को पढ़कर शुद्ध बुद्धि बाला भग्त पूरुष भगवान को प्रेम पूर्बग गंध और अक्षत अर्पित करें नम्ह पर्यायम इस मंत्र से फूल चड़ाएं नम्ह पर्यायम इस मंत्र से बिल्वपत्र समर्पन करें नम्ह कदर पीने चहूं इस मंत्र से बिधी पूर्वक धूब दें इस रिचा से सास्त्रोक्त बिधी के द्वारा दीप निविधन करें फिर पूर्वक्त त्रियंबकम मं मंत्र से आचमन कराएं रिचाक से फल समर्पन करें फिर भगवान शुप को अपना सब कुछ समर्पन कर दें तदरंतर इन पूर्वोक तक दो मंत्रों द्वारा केवर अक्षतों से 11 रुद्रों का पूजन करें फिर हिरने गभ्यम इत्यादी मंत्र से जो तीन रिचाओं के रूप में पठी थें दक्षना चड़ा हैं देवस्य तुवाम इस मंत्र से विद्वान पूरुष आरध्य देव का अभिशेक करें दीप के लिए बताये गए नमह आश्वे इत्यादी मंत्र से भगवान शिव की निराजना करें तत पश्चात इमा रुद्रायम इत्यादी तीन रिचाओं से भक्ती पूर्वक रुद्र देव को पुष्वांजली अर्पित करें तथा वी के उपासक पूजनी देवता की परिक्रमा करें तथा भगवान को सास्टांग प्रणाम करें यतों यतम इस मंत् मंत्र से ज्ञान नामक मुद्रा का तथा नमाय सेनाम इत्यादी मंत्र से महा मुद्रा का प्रदर्शन करें नमो गोभ्यम इस रिचा द्वारा धेनु मुद्रा दिखाएं इस तरह पांच मुद्राओं का प्रदर्शन करके शिफ सम्मंधी मंत्रों का जाप करें अथ्वा वेदग्य पूरुष शतरुंद्रिय मंत्र की आबृति करें। तत्पश्चात वेदग्य पूरुष पंजांग पाठ करें। तदन अंतर देवा गातुम इत्याधी मंत्र से भगवान शिव कभी सर्जन करें। इस प्रकर्श्य पूजा की वेदिक विधी द्वारा विस्तार से प्रतिपाधन किया गया है। महर्श्यो अब संशेव में पार्थिप पूजा की वेदिक विधी का वर्णन चुनो। सद्व जातम इस रिच्चा से पार्थिप लिंग बनाने के लिए मिट्टी ले आए। बाम देवाई इत्याधी मंत्र से उसमें जल डाले। जब मिट्टी संकर तयार हो जाए तब अगहुरा मंत्र से लिंग का निर्मान करें। फिर तद पुर्शायम इस मंत्र से विदिभद भगवान शिवप का आवहन करें। तद नंतर इशानम मंत्र से भगवान शिवप को बेदी पर स्थापित करें। इनके सिवाए अन्य सवी बिधानों को भी शुद्ध बुद्धी वाला उपासक संचेप में ही संपन्ने करें। इसके बाद बिद्वान पुरुष पज्जाशर मंत्र से अथवा गुरु के देव हुए अन्य किसी शिव संबंधी मंत्र से सोलह उपचारों द्वारा बिधी पूर्बक पूजन करें। भवाय भगनशाय महा देवाय धीमही उग्राय उगनशाय शर्वाय शशिमोलिने। इस मंत्र द्वारा विद्वान उपासक भगवान शंकर की पूजा करें। बहे भ्रम छोड़कर उत्तम भाव भक्ति से शिव की आराधना करें। क्योंकि भगवान शिव भक्ति से ही मनुवांचित फल देते हैं। ब्राम्भनों, यहां जो वैदिक बिधी से पूजन का क्रम बताया गया है, इसका पूण रूप से आदर करता हुआ, मैं पूजा की एक दूसरी बिधी बता रहा हूं, जो उत्तम होने के साथ सर्वसाधारन के लिए उप्योगी है। मुनी बरो, पार्थिक लिगी के पूजा भगवान शिव के नामों से बताई गई है। बह पूजा संपून अभिस्टों को देने वाली होती है। मैं उसे बताता हूं, सुनो, हर महेश्वर, संभू, शूलपाणी, पिनागध्रक, शिव, पशुपति और महादेव, यह क्र प्रथम नाम के द्वारा अर्थात ओम हराय नमह का उच्चारन करके पार्थिक लिंग बनाने के लिए मिट्टी लाए। दूसरे अर्थात ओम महेश्वराय नमह का उच्चारन करके लिंग निर्मान करे। फिर ओम शंभवे नमह बोलकर उस पार्थिक लिंग के वहन करें ओम पिना ग्रशे नमहा कहकर उस शिवलिंग को नहलाएं ओम शिवाय नमहा पोल कर उनकी पूजा करें फिर ओम पशुपतीय नमहा कहकर शमा याचना करें और अंत में ओम महादेवाई नमह कहकर आराध्य देव का विसर्जन कर दे। प्रतेक नाम के आगे ओमकार और अंतमे चतुर्थी विभक्ति के साथ नमह पद लगाकर बड़े आनंद और भक्ति भाव से पूजन सम्मंधि सारे कारे करने चाहिए। पडशर मंत्र से अंगन्यास और करन्यास की बिधी भले भाति संपन्य करकी फिर नीचे लिखे अनुसार ध्यान करें जो कैलाश परवत पर एक सुंदर जिहासन के मध्य भाग में बिराजमान हैं जिनके बाम भाग में भगवति उमा उनसे सटकर बैठी हुई हैं सनक सनंदन आदी भक्तजन जिनकी पूजा कर रहे हैं तथा जो भक्तों के दुख रूपी दावा नर्थ को नस्ट करने वाले आप्रमिय शक्तिशाली इश्वर हैं उन बिश्व भीवूशन भगवान शिव का चिंतन करना चाहिए भगवान महेश्वर का प्रतिदिन इस प्रकार ध्य धारन करते हैं रत्नों के आप्षान धारन करने में उनका शिरी अंग और भी उद्धासित हो उठा है उनके चारों हातों में क्रमशह, परशूर, मुर्गमुद्रा, बर और अभयमुद्रा शुशोवित हैं वेसधा प्रसण रहते हैं कमल के आसन में बैठे हैं और देवता लोग चारों और खड़े होकर उनकी इस्तूती कर रहे हैं उन्होंने बस्त्र की जग है ब्याग चर्म अधारण कर रखा हैं वे इस विश्व के आदी हैं बीज रूप हैं तथा सबका समस्भय हर लेने बाले हैं उनके पांच मुख हैं और प्रतेक मुख मंडल में तीन तीन हैं इस प्रकार ध्यान और उत्तम पार्थि प्लेंगे की पूजा करके गुरू के दिये हुए पज्जाचर मंत का बिधी पूर्बग जब करें विप्रबरों विद्वान पूरुष को चाहिए कि वह देवेश्वर शिप को प्रणाम करके नाना प्रकार की इस्तुतियों द कंतरों को पढ़ते हुए प्रेम और प्रसंदता के साथ भगवान शंकर से इस प्रकार प्रात्मा करें सबको सुख देने वाले कृपा निधान भूत नाच्शिव मैं आपका हूं आपके गुणों में ही मेरे प्राण बसते हैं अथ्वा आपकी गुण ही मेरे प्राण मेरा जीवन सर्वस्थ से हैं मेरा चित सदा आपके ही चिंतन में लगा हुआ है यह जानकर मुझ पर प्रसन्य हो ये क्रिपा कीजिए शंकर मैंने अंजान अथ्वा जान बूझ कर यदि आपका जप और पूजन आदि किया हूं तो आप ही क्रिपा से वह सफल हो जाए गौरीनात मै आधुनिक योग का महान पापी हूं पतित हूं और सदा आपके ही परमहान पतित पावन हूं इस बात का विचार करके आप जैसा चाहें बैसा करें महादेव सदाशिव बेदों पुरानों नाना प्रकार के शास्त्रे सिध्धान्तों और विभिन महार्ष्यों ने भी अब तक आपको पूर्ण रूप से नहीं जाना है फिर मैं कैसे जान सकता हूं महिश्वर मैं जैसा हूं वैसा ही उसी रूप में संपुन भाव से आपका हूं आपके आश्रित हो इसलिए आप से रक्षा पाने योग हुँ परमेश्वर आप मुझ पर प्रसन हो ये मुने इस प्रकार प्राथा करके हाथ में लिये हुए अक्षत और पुष्प को भगवान शिव के उपर चढ़ा कर उन शंबु देव को भक्ति भाव से बिधी पूर्व देविश्वर शिव की इस्तूति करें इसके बाद गला बजाकर एवं पवित्र बीनी जित वाला साधक भगवान को प्रणाम करें और आधर पूर्वक विज्यति करें और उसके बाद विसर्जन मुनिवरो इस प्रकार विधी पूर्वक पार्थी पूजा बताई गई है भोग और मोक्ष देने वाली तथा भगवान शिव के प्रति भक्ति भाव को बढ़ाने वाली होती है